नमस्कार, मैं Madhumita आप सबका स्वागत करती हूँ मेरा चैनल Sweetcomb Family में। ये जो चाय बन रहा है ये शाम का चाय है, दो कप बन रही है और ये पतीले भी नए हैं। जो मैंने शॉपिंग किया है वो आपके साथ शेयर करेंगे आज। तो उससे पहले मैं क्या करती हूँ, चाय बना लेती हूँ क्योंकि मेरा बेटा और मैं दोनों चाय पीने वाली हूँ। तो इसके वजह से मैं स्टार्टिंग चाय से ही किया। और ये शाम के टाइम है, कुछ ज़्यादा ही तैयारी है। आज अचार बनाने का भी प्लानिंग है, तो आम भी काट के मैं सुखाने के लिए, मतलब कि फ़ैन के नीचे थोड़ी देर सुखाने के लिए छोड़ दिया, ताकि अचार अच्छे से बन जाए, बिल्कुल पानी ना रहे। और मेरा चाय भी बन गया और हम दोनों चाय पियेंगे और उसके बाद आपके साथ शेयर करती हूँ जो मैंने शॉपिंग किया है वो। बस और क्या, चाय रेडी है। नए नए पतीले में चाय आज फर्स्ट टाइम पियेंगे क्योंकि पीतल का पतीले में बोलते हैं कुछ खाना पीना अच्छा होता है, इसके वजह से लिया मैंने। और ये पतीला मैंने जो मेरा थोड़ा बहुत पुराना सामान था उसको दिया और उसके बदले में टू हंड्रेड भी लिए उसने और दिया। और इधर ही एक शॉपिंग मॉल नहीं है, दुकान है, उसमें से मेरा लड़का का दो टी शर्ट लेके आए थे जो काफ़ी अच्छा है क्योंकि उसका सॉफ्ट बहुत है गर्मी में पहनने के लिए। तो वही आपके साथ शेयर किया मैंने और दिखा दिया कि दो टी शर्ट लिया है और शू लिया है मैंने दो तीन टाइप का, मतलब इधर जो होता है ये फुटपाथ वाला है, ज़्यादा अच्छे क्वालिटी का नहीं है। वन फिफ्टी रुपीज़ का एक ले लिया कि चलो एक दो दिन पहन के देखते हैं। ये काफ़ी अच्छा है, अंदर से भी सॉफ्ट है, बाहर भी है, तो ये भी लिया है क्योंकि मेरे को पैर ढके हुए शूज़ ज़्यादा पसंद है। और एक लिया ये, ये मेरे हस्बैंड को भी पसंद था, इसकी वजह से लिया। ये पैर के नीचे गद्दा जैसा है, इसकी वजह से सॉफ्टनेस होता है। और ये है, मैं आम का अचार की तैयारी करने के लिए आ गई हूँ। मैं कढ़ाई रख दिया, आम आपसे पहले ही बोला था मैंने धो के थोड़ा फ़ैन के नीचे सुखा लिया। और ये खड़े मसाला जो है, सूखी मिर्ची, ये सब कुछ है। और मेरा चैनल पे पहले भी मैंने आम का अचार स्पेशली डाला हुआ था। आज इस साल का आम का अचार फर्स्ट वाला तो बना रही हूँ। और इसी के लिए मैं हम लोग जो है सरसों का तेल ही ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करते हैं क्योंकि अचार सरसों का तेल में बोलते हैं कि अच्छे बनते हैं। मेरा दादी भी बहुत अच्छे बनाती थी और अभी वो नहीं है तो उसको याद कर कर के हम अचार बना रहे हैं। मेरा दादी तो एक एक साल भर रख देते थे अचार बनाने के बाद, इस साल का अचार अगले साल दे देते, बोलते वो अच्छा टेस्ट ज़्यादा बढ़ता है। और ये मैंने जो है ज़्यादा तेल भी नहीं यूज़ होता, कम तेल में ही बन जाता है। खड़े मसाला डालने के बाद आम को थोड़ा सा फ्राई करने के बाद हल्दी और मिर्ची पाउडर तो डाल सकते हैं अपने स्वाद अनुसार, पहले सूखी मिर्ची डाली भी थी और थोड़ा नमक दिया। नमक थोड़ा दो तीन मिनट बाद देते हैं, नहीं तो आम पूरा गल जाते हैं। और नमक देने के बाद पानी छोड़ता है, वो भी थोड़ा दो तीन मिनट के बाद फिर गुड़ देना स्टार्ट करेंगे, क्योंकि गुड़ देने के बाद नमक और गुड़ मिलके फिर आम से जितना भी पानी है वो निकालेंगे।
और अच्छे से हम पक भी जाते हैं। तो इसी तरह से पाँच छः मिनट उबालने देंगे जब तक ये गुड़ ना पिघल जाए। आम भी अच्छे से अभी जब देख रहे बहुत ही अच्छे से ये हो गया रेडी। और क्या हुआ कि ये तीन चार मिनट धीमी आंच में भी मैं रख दूँगी ताकि इसका जो पानी है वो बिल्कुल ही सूख जाए। और जितना पानी भी बचेगा वो बाद में धूप में हम सुखा लेंगे। और सूखा मसाला ऊपर से पाउडर बना के डालने के लिए हमने सौंफ और लिया है। पाँच फोरन जो पहले डाला था वही लिया और सौंफ थोड़ा ज़्यादा लिया, जीरा भी है। अभी मेरे पास काली मिर्च ख़त्म हो गया था, नहीं तो वो भी थोड़ा सा भुनने के बाद ऊपर से डालने से उसका खुशबू बहुत ही अच्छे आता, बहुत ही मतलब बढ़िया आती है। तो ये हो गया पाउडर। अभी मैं इस मसाला को आम के अचार के में अच्छे से मिलाने के बाद इसको तीन से चार दिन धूप लगाएँगे, वो भी बहुत बढ़िया तरीके से, ताकि ये जो रस दिखाई दे रहे वो एकदम आम उसके अंदर ले लेंगे। ये देखिए सूखने के बाद इस तरह से मेरा आया है। अब मैं इसको कांच के जार में डाल के रखूँगी। प्लीज़ मेरे चैनल को देखने के लिए थैंक यू, और कुछ भी अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए। जो लोग मेरा चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है वो प्लीज़ कर दीजिए। Thank you.